हालो दोस्कों मेरा नाम डॉक्तर विकास कुमान एउरोलाजिस्ट एंडरोलाजिस्ट एंड प्रिनरेटर्वास प्रांस है एक नई समस्या के साथ हम लोग आज आए हैं हेल्द चर्चा में जिसका नाम है हाइड्रोनेफ्रोसिस अगर हाइड्रोनेफ्रोसिस लेमेंट टर्म्स में जानना चाहें तो इसका मतलब होता है किट्नी में पानी का मुझा या पानी जो है एक्चली पिशाव होता है जो रुकावट की वज़े से निकल नहीं पाता है तो अगर आपके किट्न किड़नी में सुजन सहती तो सबसे पहले अगर आपके us only है तो आपको कोई समस्या ना हो और ये चीज आपको अल्टासान में पता चले कि दूसरी चीज नों rael तेटार हो सकता है जो हमेशा बढ़ते धरते सकता है दूसरी इसके साथ आपको बार बार पिशाब लगने की समस्या हो सकती है पिशाब में खूंकाना हो सकता है इसके साथ ही कुछ लोगों को उल्टी या उखार की समस्या भी होती है तो अगर आपको इस तरह की समस्या हो रही है तो आप सस्पेक्ट कर सकते हैं या संदेख कर सकते हैं कि है कि वह सब सबसे इंपोर्टन कारण जो है स्टून का हुआ है अगर केड़नी में स्टून है रास्ते में कहीं भी ब्लॉक के इंस तो एक सूम्हां के रूप में प्रजेन कर सकता है जो बाद में आपको इंफेक्शन के साथ सुसेटन होता है जो आपको तो फीवर एंड वोमिटिंग या उल्टी जो है उसके साथ असुसेशिट हो जाता है इसके अलावा जो है आपका जर्मजाद विक्रितियां जैसे बच्छों में होती है इस्पेसली विवार्विसाइक उरेटिक रिफलक्स बोलते हैं जिसमें आप जब तिशाब बच्चा कर करता है तो पिशाब वापस यूरेटर एंड किड्नी में जाता है जो एक सूजन क्रियेट करता है तीसरी सीट जो है आपका जो किड्नी एंड यूरेटर इन दोनों के बीच की जंक्शन होता है वहां पर अगर कहीं नेरोइंग हो गई है तो उसकी वजह से आपको किड्नी म सूजन हो सकता है और सारे कैंसर सें जैसे आपके कैंसर की वज़े से भी किड्नी में सूजन हो सकता है कि जो कैंसर होते हैं और आस्ते को ब्लॉक कर देता है और जिसके बाद किड्नी में सूजन देखा गया है इसके साथ ही अगर आप नीचे आते हैं ब्लाडर में तो ब्लाड बहुत जाड़ा बढ़नीया है और पशाप को निकलने नहीं दे रहा जिसकी वजह से भी आपके किड्नी वी शुझन का भी पिशाप एक रास्ते कुछ आजया को कुछ शुक्तान। बीमारी वजया से नहीं होती है। जैसे प्रिग्नेसिवीं शुझन होता हूँ. है थोड़ा वह सुजन है तो वह नॉर्मल रहता है उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है और या प्रिग्निंसी खतम होने के साथ ही खतम भी दो जाता है है कि अगर आपको आपको अब कराने से पता चलिजाता है या से पता है इसका आप डॉक्टर से जाकर मिले या इलाज करवाइं कि अगर आप इस चीज़ पर ट्रीटमेंट नहीं तो धीरे-दीरे आपकी किड्नी खराब हो जाएगी और फिर आपको डालेसिस या ट्रांस्ट क करा है और तो किड़नी बें आगर सूजन है तो इसके उपाय भी सबसे पहले किस कारण से हो रहा ऐसे हो रहा है तो को स्टॉन का किक्म कराना चाहिए और इंफीक्शन की वज़ा से हो रहा है तो मिट्का इंफीक्शन को को सब्सक्राइब करकर जा सब्सक्राइब तो अगर आपकोरा किड्नी वे जुजन रहरा है अगर किसी वजह से अगर रडा साउंड उस निकला तो भी आप अपने एरोलॉजिस्ट से चलूर मिलें क्योंकि या कोई गंभीर विमारी का संखेज हो सकता है या कोई कोई गंवीर विमारी हो सकती है तो इस चीज को समय रहते हैं ट्रीट्मेंट कराना चाहिए धन्यवाद